नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं नवीन कुमार अपने चैनल लैंग्वेज ऑफ planets में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, छाया ग्रह केतु, इसे पाप ग्रह की श्रेणी में रक्षा, रखा जाता है, मोक्ष कारक केतु कहा जाता है। केतु के पास चेहरा नहीं है, मस्तिष्क नहीं है, धड़ है। शनिवत राहु, कुजवत केतु, अर्थात एनर्जी का भंडार है केतु, अर्थात मोक्ष की तरफ प्रबलता से इंसान को ले जाने वाला ग्रह है केतु। केतु के बारे में कहा जाता है ज्योतिष शास्त्र में केतु के बारे में कहा गया है कि केतु एक डिटैचमेंट पैदा करने वाला ग्रह है। ये जिस भाव में बैठता है उस भाव से संबंधित फल जातक को आसानी से नहीं मिलने देता। धीरे-धीरे जातक उस फल के बारे में, उस चीज के बारे में सोचना ही छोड़ देता है। दिस इज डिटैचमेंट, इसे कहते हैं डिटैचमेंट। या ये कहा जाए कि जातक नियति पर छोड़ देता है कि ठीक है, अगर मिलना होगा तो हमें इस चीज का लाभ मिल जाएगा, नहीं तो जैसा हमारा भाग्य है। बात भाग्य के ऊपर आ जाती है, जबकि वहाँ बैठे हुए हैं एनर्जी कारक केतु, मोक्ष कारक केतु। केतु का व्यवहार एग्जैक्टली मंगल की तरह बताया गया है, कुजवत केतु। दोस्तों, ये एक ऐसी जिद है, केतु अपने आप में एक ऐसी जिद है। राहु किसी चीज की प्राप्ति की तरफ इंसान को लेकर जाते हैं, उसका ध्यान किसी चीज को प्राप्त करने की तरफ लगाते हैं, और केतु उसी चीज से उतनी दूरी मेंटेन करवा के रखवाते हैं जिस चीज को राहु प्राप्त करवाने के लिए जल्दबाजी करवा रहे हैं, केतु उसी चीज की प्राप्ति आसानी से नहीं होने दे रहे हैं। ये असमंजस जो है, इस असमंजस को कहा जाता है राहु और केतु का खेल। इंसान को किसी चीज के पीछे दौड़ाना, जब वो दौड़ना शुरू करे तो उस चीज का लगातार उससे दूर होते चले जाना। दौड़ रहा है अर्थात राहु इज वर्किंग, किसी चीज को पाने के लिए भाग रहा है, राहु दौड़ा रहा है उसको, और केतु उसी लक्ष्य को बहुत आगे बढ़ाता चला जा रहा है, उसके हाथ नहीं आने दे रहा है। यह है केतु। दोस्तों, केतु के बारे में ऐसे ही नहीं कहा जाता कि ये डिटैचमेंट देने वाला ग्रह है।
केतु की एक सबसे बड़ी खासियत क्या है कि केतु कुंडली के जिस भी भाव में बैठ जाता है, एक विशेष बात है कि केतु कुंडली के जिस भी भाव में बैठ जाता है, केतु उस भाव के जितने भी कारक तत्व हैं, ज़रूरी नहीं है कि सभी कारक तत्वों पर इसका प्रभाव आए, लेकिन उस भाव से संबंधित ज़्यादा से ज़्यादा जो भी कारक तत्व होते हैं, उनमें से कुछ या सभी पर केतु प्रभाव डालते हैं। और केतु उनके फल हमको प्रॉपर तरीके से नहीं मिलने देते हैं। जैसे केतु यदि जन्म कुंडली के आठवें भाव में बैठ जाते हैं तो जातक को उसके ससुराल पक्ष से संतुष्टि नहीं मिलती। जबकि बड़े मामलों में देखा यह जाता है कि ससुराल पक्ष के सभी लोग संभ्रांत हैं। जातक खुद भी बहुत समझदार है, लेकिन उनके बीच में किसी न किसी बात को लेकर के कोई ना कोई ऐसा डिस्टेंस मेंटेन कर देते हैं केतु कि उनके दिल आपस में प्रॉपर तरीके से कभी मिल ही नहीं पाते। इसे कहते हैं डिटैचमेंट। ना आसानी से छोड़ा जाए और ना उसको प्राप्त ही किया जा सके, ना उसे ठीक से पाया जाए और ना उसे छोड़ते ही बने। ये असमंजस जो है, इसका नाम है केतु। ऐसी स्थिति में यदि जन्म कुंडली के आठवें भाव में है केतु, तो बड़ी संख्या में देखने को मिलता है कि लोगों को इस बात पर आकर समझौता करना पड़ता है कि ठीक है, हमारे ससुराल वाले भी बढ़िया लोग हैं, हम अपनी जगह पर बिल्कुल ठीक हैं, लेकिन हम उनके साथ संबंध नहीं बिगाड़ेंगे, ना वो हमारे साथ संबंध बिगाड़ेंगे, लेकिन एक बीच में डिस्टेंस है, तो ठीक है, जैसा चल रहा है उसे वैसा ही चलने देते हैं। ना हम ससुराल को त्यागेंगे, ना ससुराल वाले हमें त्याग रहे हैं, लेकिन वो प्रेम भी आपस में नहीं है जो जिसकी अपेक्षा एक मस्तिष्क, एक मन करता है। तो ये है केतु का डिटैचमेंट। ये जो बीच में एक स्पेस है, एक खाली जगह है, इसका नाम है केतु। दोस्तों, यदि जन्म कुंडली के सप्तम स्थान में केतु बैठे हुए हैं तो दाम्पत्य जीवन का प्रॉपर तरीके से सुख इंसान को कभी लेने ही नहीं देते। हम अकेले केतु की बात कर रहे हैं। यदि हो सकता है कि बहुत सारे लोगों की कुंडली के अंदर स्थितियाँ अलग हों, अलग अलग ग्रहों का सप्तम भाव पर प्रभाव हो, लेकिन यदि सप्तम भाव में केतु अकेले बैठे हुए हैं तो असंतुष्टि अपने जीवन साथी को लेकर के बनी ही रहती है। लग्न में यदि केतु है तो इंसान की असंतुष्टि अपने खुद को लेकर के बनी रहती है। इंसान अपने आप को ही मिस्टीरियस मानता है, उसे खुद को ही नहीं समझ, वो खुद को ही नहीं समझ पाता कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है। उसकी खुद की ही नहीं समझ में आता कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है या मैं ऐसा कैसे कर जाता हूं। मैं सब कुछ समझता हूं, सब कुछ हिसाब से चलता हूं, लेकिन फिर भी ऐसा कैसे हो जाता है। कुंडली के दूसरे भाव में यदि केतु है, जातक कुटुंब को बहुत अच्छा समझता है, वाणी का प्रयोग बहुत सोच समझ कर करता है, धन बहुत सोच समझ कर खर्च करने की कोशिश करता है, लेकिन इन तीनों के प्रति जो उसकी महत्वाकांक्षाएं होती हैं, जो उसकी इच्छाएँ होती हैं, वो पूरी नहीं होती। जातक के मन में इन तीनों, चाहे उसकी वाणी का प्रभाव हो, चाहे उसे कुटुंब का, कुटुंब के प्रति कोई एक उसकी इच्छा हो, या कुटुंब के अपने किसी सदस्य के प्रति कोई इच्छा हो, या धन के प्रति कोई इच्छा हो, क्योंकि अगर कुंडली के दूसरे भाव में केतु है तो आठवें में राहु होंगे। राहु की दृष्टि, सीधी सी बात है कि राहु की दृष्टि महत्वाकांक्षा पैदा करेगी, आपको आगे बढ़कर धन का लाभ लेने की तरफ ललचाएगी, आपको अपनी वाणी का लाभ दिखाने की तरफ या वाणी का लापरवाही से प्रयोग करने की तरफ प्रेरित करेगी। धन का, अपने धन का संचय बढ़ाने की तरफ ले जाएगी, आपको और धन प्राप्ति कराने की तरफ अग्रसर करेगी, प्रेरणा देगी राहु की दृष्टि। कुटुंब के साथ आपके अच्छे खासे बने हुए व्यवहार में कुटुंब के साथ कुछ ऐसी हरकत आपके राहु अष्टम में बैठ करके कराने का प्रयास करेंगे जिससे आपकी छवि डिस्टर्ब हो, कुटुंब के साथ आपका एक डिस्टेंस क्रिएट हो जाए और फिर चाहकर भी आप उस डिस्टेंस को नहीं पाट सकेंगे क्योंकि वहाँ पर केतु बैठे हुए हैं। That is detachment.
कुंडली के तीसरे भाव में यदि के, केतु बैठे हैं तो केतु आपके भाई बहनों के साथ, आप बहुत अपने भाई बहनों से प्यार करते हैं, उनकी इच्छा पूरी करने की कोशिश करते हैं, लेकिन एक बात हमेशा आपको एहसास आपके मन में होता रहेगा कि कुछ ऐसा है जो इतना समर्पित होने के बाद भी आपके भाई बहन आपके साथ वो लगाव नहीं रखते, या आपका मन अपने भाई बहनों की तरफ से उतना संतुष्ट नहीं होता जितने की इच्छा आपकी है। आपका अपना पराक्रम, आप अपने पराक्रम से पूरी तरह से कभी संतुष्ट नहीं हो सकते, आपको सिर्फ समझौता ही करना पड़ता है। दूसरे भाव में हो, कुटुंब के साथ, अपने धन की स्थिति के साथ आपको समझौता ही करना पड़ेगा। तीसरे भाव में है, आपको अपने पराक्रम के साथ, आपको अपने भाई बहनों के साथ, पड़ोसियों के साथ समझौता ही करना पड़ेगा। यहां बात आती है, न छोड़े बनता है और ना पाया ही जा सकता है। ऐसी जगह पर ला करके खड़ा कर देते हैं केतु। एक मन में पीड़ा रहती है कि मैं इसको अपना, इतना अपना मानता हूं, लेकिन फिर भी मुझे इसकी तरफ से वो अच्छा रिजल्ट क्यों नहीं मिल रहा है। तो दोस्तों, कुंडली के जिस भी भाव में केतु बैठ जाते हैं, उस भाव के फलों को आसानी से जातक को मिलने नहीं देते, क्योंकि ठीक सप्तम में जहां भी केतु बैठेंगे उससे ठीक सप्तम में राहु बैठे होंगे। राहु जिस भाव में केतु बैठे हैं उस भाव पर दृष्टि डालेंगे और राहु उस भाव से फलों को बढ़ाकर उसका लाभ लेने की चाह जातक के मन में पैदा करेंगे। जातक उन चीजों के पीछे भागना शुरू करेगा। जब उन चीजों के पीछे भागना शुरू करेगा तो वहां बैठे हुए हैं केतु, आसानी से उसका रिजल्ट नहीं मिलने देंगे। अब यहां से शुरू होता है खेल। राहु दौड़ाना शुरू करते हैं और केतु उस परिणाम को मिलने नहीं देते। बस इसी खेल में जातक का जीवन घूमता रहता है। तो दोस्तों, इस रहस्यमय छाया ग्रहों के रहस्यमय जाल से वो ही निकल पाता है जो आत्ममंथन करता है, आत्मचिंतन करता है, जो राहु के बिना कारण दौड़ाने पर दौड़ नहीं पड़ता, उसे केतु के कष्ट कभी भी नहीं मिलते। आप यदि अपने अपने ससुराल से किसी तरह की एक्स्ट्रा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखते हैं, इसका मतलब राहु अपना, राहु आपको उत्तेजित नहीं कर पा रहा है।
कुंडली के आठवें भाव में केतु है। यदि आप अपने ससुराल से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस नहीं रखते हैं, संबंधों को नॉर्मल, बिल्कुल नॉर्मल बिहेवियर से लेके चलते हैं, तो सीधी सी बात है कि राहु आपको उत्तेजित नहीं कर पा रहे हैं अपने ससुराल से बहुत अच्छा लाभ लेने के बारे में। तो केतु आपको परेशान होने ही नहीं देंगे, जो आपका संबंध है यथावत चलता रहेगा। लेकिन जहाँ राहु ने आपके ऊपर दबाव बनाया और आपने अपने मन में कोई महत्व, महत्वाकांक्षा पाली अपने ससुराल को लेकर के, वही केतु अपनी वर्किंग शुरू कर देंगे। असंतुष्टि, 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 ससुराल के प्रति असंतुष्टि। पंचम में बैठे हैं तो शिक्षा के प्रति असंतुष्टि, प्रेम संबंधों के प्रति असंतुष्टि, संतान से असंतुष्टि। यह है दोस्तों राहु और केतु का खेल। ऐसी स्थिति होने पर हर मोड़ पर इंसान को एक समझौता ही करना पड़ता है और वो समझौता राहु के उत्तेजित करने के कारण इंसान को करना पड़ता है, अन्यथा केतु मोक्ष कारक है, अपने आप में एक शानदार एनर्जी है कुजवत केतु। तो बहुत सोच समझकर आत्ममंथन करके जिस भाव में केतु बैठे हैं उस भाव के फलों पर बहुत चिंतन करके आप उस पर विचार करें, आगे बढ़ने के बारे में सोचें। तो दोस्तों, यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों के साथ इसे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।